प्रदेश की सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की जंग जारी है। बीजेपी कांग्रेस की तरफ से अपनी अपनी तरफ से जीत के दावे किए जा रहे हैं। हमारे साथ है बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़, हम उनसे बात करेंगे। सर, उपचुनाव की जंग चल रही है, रैलियां सभाएं आपकी तरफ से हो रही है, कितने आश्वस्त हैं जीत को लेकर?
हम आश्वस्त हैं, हमें पूरा भरोसा है कि निश्चित रूप से हमको आशीर्वाद मिलेगा। हमने रैलियां की है, सभी क्षेत्रों में जाने का मौका मिला है, कार्यकर्ताओं का उत्साह, जनता का प्रेम, ये हमको देखने को मिला है। निश्चित रूप से हम पूरा मतलब भरोसा है हमको कि हम जीतेंगे।
अगर उपचुनाव के पिछले दस सालों के परिणाम को देखें तो उपचुनाव का परिणाम बीजेपी के पक्ष में कम रहा है, बहुत कम उपचुनाव बीजेपी जीती बीते दस साल में। इस बार आपको क्या लग रहा है कि उस मिथक को तोड़ेंगे? और क्योंकि आपकी तो एक सीट है, कितनी सीटें आप कांग्रेस से छीनने वाले हैं, दूसरे दलों से छीनने वाले हैं?
एक हमारी बचाएंगे और छह कांग्रेस की छीनेंगे। और उसका कारण भी है कि हमारी जो है डबल इंजन की सरकार है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने देश की प्रतिष्ठा बढ़ाई, बहुत अच्छा बजट दिया, आम आदमी के जीवन स्तर को मजबूत करने का काम किया, वो हम जनता के बीच में लेकर के जाएंगे। हमारे राजस्थान के मुख्यमंत्री आदरणीय भजन लाल जी शर्मा ने भी, वो चूंकि एक कार्यकर्ता, सामान्य कार्यकर्ता से और पार्टी का काम किया, पूरे इलाके का, क्षेत्र का दौरा किया हुआ है, उनका समझ है कि किस इलाके को किस प्रकार का विकास चाहिए, ये उनके ध्यान में है और उसे ध्यान में रख करके उन्होंने बजट तैयार किया। बजट आम व्यक्ति के समृद्धि के लिए बहुत बड़ा एक बजट है और उसका लाभ भी हमको मिल रहा है। तीसरा, जो पहले कांग्रेस ने भ्रम पैदा किए थे वो निवारण हो चुका, क्योंकि डबल इंजन की सरकार बनने के बावजूद हमने न तो संविधान को छेड़ा न आरक्षण को छेड़ा। 140 करोड़ भारतवासियों को हमने अपना परिवार माना। तो ये सबके मन का जो पहले वहम था, भ्रम था कि कांग्रेस ने जो कहा कि ये आएंगे तो संविधान को समाप्त कर देंगे, आरक्षण को तोड़ खत्म कर देंगे, लेकिन ये सब नहीं हुआ। तो नहीं हुआ तो ये सब जनता समझ चुकी है और वो हमारे साथ जुड़ चुकी, हमको आशीर्वाद देगी।
इस चुनाव में कांग्रेस की तरफ से बहुत ज़्यादा कोई ऐसे मुद्दे नहीं हैं मुखरता के तौर पर कि वो बीजेपी को घेरें। दो चीज़ों का वो जिक्र कर रही है, एक ही हमारी सरकार की, गहलोत सरकार की योजनाओं को बंद कर रहे हैं और दूसरा आरोप लगा रहे हैं कि मुख्यमंत्री तो भ्रमण कर रहे हैं, हेलीकॉप्टर में रहते हैं। किस तरीके से देखते हैं, क्या वो मुद्दे कांग्रेस पास नहीं है? और ये चर्चा है कि इस बार कांग्रेस ने बीजेपी को वॉकओवर दे दिया। आपने भी कहा भी हाल ही में कि लोग, कांग्रेस के लोग कह रहे हैं कि बीजेपी ने टिकट अच्छे बांटे हैं, तो क्या वास्तव में वॉकओवर कांग्रेस ने दिया है?
देखिए, मैं अब कांग्रेस की बात तो मैं नहीं कह सकूंगा क्योंकि कांग्रेस अपनी बात खुद कहे। मैं ये मानता हूँ कि मुख्यमंत्री जी जो भ्रमण कर रहे हैं ना, भ्रमण वो विकास के लिए कर रहे हैं। वो आज पहले महाराष्ट्र में गए, साढ़े चार लाख करोड़ का निवेश लेकर के आए, फिर जापान और कोरिया गए तो वहाँ से भी निवेश लेकर के आए। अभी इंग्लैंड और जर्मनी गए तो वहाँ से भी निवेश लेकर के आए। यहाँ राजस्थान में भी अभी उन्होंने और तीन लाख करोड़ का और निवेश यानी एमओयू करवाया। अभी मुख्यमंत्री जी सदैव इलाके के विकास के लिए चिंतित रहते हैं। अभी नौकरियां देखिए कि कांग्रेस सरकार ने कहा कि वैकेंसी है ही नहीं, कहाँ से नौकरी दें, और मुख्यमंत्री जी ने अधिकारियों को पाबंद किया कि निकाल के लाओ वैकेंसी कहाँ कहाँ है, और निकाल के लाए और अभी नब्बे हज़ार की वैकेंसी निकल गई और पहले छत्तीस हज़ार सैंतीस हज़ार की पहले निकल गई। उनका कैलेंडर भी जारी कर दिया, नौकरी देने की घोषणा भी कर दी, कैलेंडर यानी कब टाइम बाउंड प्रोग्राम दे दिया कि कब कब किसकी किस प्रकार से नौकरी लगेगी। सरकारी नौकरियां देने का काम किया। मुख्यमंत्री जी ने डीजल के भाव कम किए, मुख्यमंत्री जी ने पेट्रोल के भाव कम किए, गैस के सिलेंडर सस्ते किए। मुख्यमंत्री जी ने और जो किसान मानधन जो है सम्मान निधि, उसमें दो हज़ार अपनी तरफ से बढ़ाया। छः हज़ार तो नरेंद्र भाई मोदी जी देश के प्रधानमंत्री जी दे रहे हैं, दो हज़ार इन्होंने अपनी तरफ से जोड़ा। ये सब काम किए तो इसके नाराज़गी क्यों हो रही है किसी को? ऊर्जा के मामले में हमारे प्रधान हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी और सोलर पैनल्स घर घर लगवाने का आह्वान किया, उसमें चालीस प्रतिशत सब्सिडी देंगे तो बिजली का बिल नहीं आएंगे उसको, आम नागरिक को। तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है? बिजली में सरप्लस कभी कांग्रेस सरकार ने कल्पना तक नहीं की थी, और हम ये कह रहे हैं कि हम सरप्लस आ जाएंगे, कुछ ही समय में हम बिजली बेचने की स्थिति में आ जाएंगे। ये कोई कम बात नहीं है। हमने देखिए पेयजल की योजनाओं को सुदृढ़ किया, हमने सड़कों के लिए नौ लाख करोड़ रुपया दिया, सड़कें सड़कों का विकास करने के लिए। हमने आ, मतलब किसान की मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जो किसान जो उत्पादन करता है उसकी एमएसपी बढ़ाई, एमएसपी भी डबल से भी ज़्यादा कर दी।
गहलोत साहब क्यों कह रहे हैं कि योजनाएं बंद कर रही है सरकार, लोगों को लाभ मिल रहा था जनकल?
देखिए, गहलोत साहब की कोई भी जनहित की योजना को हमने बंद नहीं किया। जनहित की योजना है उसको बंद करने का सवाल ही नहीं है। हम तो जनहित चाहते हैं। उल्टा मैं तो यह कहूँगा कि गहलोत साहब ने, हमारी वसुंधरा जी की सरकार थी तब उन्होंने भामाशाह योजना चालू की थी, उन्होंने बंद की है। गलती तो उन्होंने की है, हम बंद करने वाले नहीं हैं।
हम तो ऐसी कोई भी योजना है जो जनहितकारी है, जनता के भले के लिए, उसका हम और मजबूती से पालन करवाते हैं।
एक चुनाव में डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा के भाई को टिकट आपने दौसा से दिया, जगमोहन मीणा को, उसको लेकर कहीं ना कहीं चर्चा है कि बीजेपी अपने ट्रैक से भटक गई, परिवारवाद की तरफ बढ़ रही, एक परिवार से तीन तीन लोगों को टिकट दिया। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं एक नाराजगी अंदरूनी कार्यकर्ताओं में रहेगी इसको लेकर?
देखिए, हमने हमेशा सेवा सेवक उसको महत्व दिया है। जनता जिसको पसंद करती है हमने उसको महत्व दिया है। और फिर जो हम पे आरोप लगाते हैं वो खुद सोचे, <coughs> सॉरी, सोनिया जी है, राहुल जी है, अभी प्रियंका जी को जिन्होंने टिकट दे दिया, वो किस बात, मतलब कौन से परिवार की बात कर रहे हैं? ऐसा नहीं कहना चाहिए। सेवा करें, आशीर्वाद मिलेगा। सेवक बन करके काम करे तो जनता उसको पसंद करती है। इसमें कहीं हम परिवार वाली बात हम नहीं सोचते और जातिवादी बात भी हम नहीं सोचते। हम विकास को महत्व देते हैं।
एक राठौड़ साहब, लंबे समय बाद, मतलब दशकों से खींवसर और झुंझुनू वहाँ पार्टी नहीं जीत पाई। इस बार क्या आपको लगता है कि बीते दशकों से झुंझुनू हो चाहे खींवसर हो, बीजेपी वहाँ जीत नहीं देख पा रही है। इस बार क्या लगता है, क्योंकि आप खुद मारवाड़ से आते हैं, खींवसर आपके टच में, खींवसर और झुंझुनू का परिणाम किस तरीके का रहेगा?
हम जीतेंगे, खींवसर भी जीतेंगे, झुंझुनू भी जीतेंगे और सभी सीटें जीतेंगे। इसका एक कारण है। देखिए, खींवसर हो जहाँ पर आ, मतलब हमने जो उम्मीदवार उतारा, पिछली बार भी उसने चुनाव लड़ा था, लेकिन लगातार वो जन सेवा में लगा रहा, संपर्क उसका बना रहा। और पिछली बार थोड़े बहुत हमारे कुछ विद्रोही खड़े हो गए थे, इस बार कोई भी नहीं है। सब एकजुट होकर के और कमर कस करके तैयार खड़े हो गए। कहीं पर भी देखिए, पूरी सातों विधानसभाओं में आप देख लो, हमारा विद्रोही कहीं भी नहीं है। हम सब एकमुखी हैं, पूरी ताकत के साथ लगे हैं और संगठित संगठित होकर के हम सब अपना काम कर रहे हैं, सरकार की योजनाओं को पहुंचा रहे हैं आम नागरिक तक, और हम जीतेंगे।
एक आखिरी सवाल आपसे, ये आपकी प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभालने के बाद पहली सियासी परीक्षा, आगे पंचायत चुनाव, निकाय चुनाव आएंगे, किस तरीके का चुनाव परिणाम रहेगा, कितने महत्वपूर्ण ये आपके लिए सियासी परीक्षा? हालांकि एक रणनीतिक जीत आपकी ये साबित हुई है, जो चर्चा है कि किस तरीके से आपने बागियों को साधने की कोशिश की, नामांकन से पहले ही सब लोग पार्टी के साथ एक स्वर में स्वर मिलाते नजर आए, किस तरीके से देख?
अब इसमें मैं ये कहूँ कि बागी कोई था भी नहीं, हमारे यहाँ बागी नहीं था। टिकट वितरण के बाद कई महत्वाकांक्षी कार्यकर्ता भी होते हैं कि जिनके उम्मीद होती है कि हमको मिलना चाहिए था, और जब नहीं मिला थोड़ा सा निराश हो सकता है वो कार्यकर्ता, लेकिन जो ही उसको ध्यान में आता है कि मुझे नेतृत्व को मजबूती देनी है और मैं कहाँ इसमें उलझा हुआ हूँ, और वो कार्यकर्ता अपने मन को संयत कर लेता है और संयमित करके और एकदम से और पार्टी के साथ खड़ा हो जाता है। तो ये तो होता है, परिवार में भी होता है, सभी जगह होता है, लेकिन परिवार की समृद्धि के लिए, परिवार की प्रतिष्ठा के लिए सब समर्पण करते ही करते हैं। ऐसा उन कार्यकर्ताओं का मैं धन्यवाद भी देना चाहूँगा जिन्होंने अपनी महत्वाकांक्षाओं पर अंकुश लगाया। मैं उनका आभारी हूँ, मैं उनका सम्मान करता हूँ। उन्होंने हमारी प्रतिष्ठा बढ़ाई है, हमको ताकत देने का काम किया, ये बहुत अच्छी बात है।
तो यह है मदन राठौड़ जो दावा कर रहे हैं कि इस बार ना सिर्फ बीजेपी अपनी सलूम्बर की सीट बचाएगी बल्कि कांग्रेस और आरएलपी और बीएपी की खाते की सीट भी इस बार बीजेपी हासिल करने वाली है। कैमरा पर्सन मोहन के साथ अधिराज सिंह नरूका, समाचार प्लस, जयपुर।